अब आप अब आप अब आपको दिखाने वाला ओ जो वल्ल कर नंबर वन हैर पैच है बहुत किसी को यह क्वेश्चन रहता है कि क्या हैर पैच पहने से इंफेक्शन होता है क्या कोई इरिटेशन होता है तो आप देख पार हो भाई जो स्कैल्प है वह बिल्कुल क्लीन है और आपको कोई भी निशान नहीं मिलेंगे भाई या के स्कैल्प में इसका बहुत कुछ फैक्टर है बहुत रिजन्स प्ले करता है बिफोर ओलडिस कॉश ऐसी कि आप देख पार हमें एक वाटर बेस्ट ग्लू यूज़ कर रहे हैं 0.3 में या फिक कोई भी लाइट जो हैर पैच होता है उसके ऊपर वाटर बेस्ट ग्लू यूज़ किया जाता है इससे इचिंग बहुत कम होता है और जो होल रहता है पैच काफी ज्यादा टाइट आप देख पार हो भी हमने पेस्टिंग का प्रोसीडियर वह स्टार्ट कर दिया और आप वीडियो में आखिर तक बने रहे होता कि आप देख पाओ यह जो सामने का लुक है वह को तुरह लाइट हेर पैच में चाहिए था तो 0.3 में बेस्ट ऑप्शन जो बहुत ही पता नहीं कर पाया कि आपने पैच पहन कर देख पाद हो इसका जो विजिबिल्टी है वह बिल्कुल ही अन पैलल है इसका जो मैच अप है वह कोई पैच नहीं कर सकता है नॉर्मली इन सब पैच की जो लॉंजिविटी होते हो अराउंड 6 मंस तो 7 मंस का होता है लेकिन तो प्लीज देडी मत कीजिए अगर आपको चाहिए ऐसा लोग अगर आपको चाहिए आप भी इतना अच्छा दिखो तो आप बिल्कुल हमारे सेंटर आजाओ हमारा सेंटर कोलकाता में रवीन्द सरवर मेट्रो सौट लेक और दुरगपूर में अवेलेबल है और प्लीज कॉमेंट बक्स पर बताएगा कि आपको ये लुक कैसा लगा कोई स्टाइल कैसा लगा इतना अच्छा लुक कोई भी हैर पैस में नहीं आ सकता है यह मैं आपको दावा कहके बोल सकता हो तो देडी मत कीजिए आज आजाई हमारे सेंटर थैंक्यू सो मुझ एवरीबडी और प्लीज सब्सक्राइब करना मत बुलेगा थैंक्यू